Hello everyone, welcome to success with Rai academy. UP police भर्ती परीक्षा 2018 के सामान्य अध्ययन की सीरीज़ में आज हम प्रमुख सीमा रेखा एवं उनसे विवाद जो जुड़े हुए हैं उसको पढ़ेंगे। और ये जो टॉपिक है वो सभी परीक्षा के लिए, यूपी पुलिस हो, वीडियो हो या एसएससी, एसएससी जीडी, सीजीएल, सभी में इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे गए हैं। आप प्रीवियस ईयर पेपर देखेंगे तो आपको इसमें से एक टॉपिक ज़रूर मिलेगा और आपको इसे नोट करना है और नोट करें, करेंगे तो आपको समझने और याद करने में काफ़ी आसानी होती है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, पहला जो है वो है मैकमोहन रेखा। मैकमोहन रेखा जो है वो भारत एवं चीन के बीच की सीमा रेखा है और ये विवादों में ही रही है हमेशा भारत और चीन के बीच में। सेकंड है रेडक्लिफ रेखा। ये भारत और पाकिस्तान के बीच की रेखा है, ये भी हमेशा विवादों में रही है। नेक्स्ट है डूरंड रेखा। ये पाकिस्तान और अफगानिस्तान के मध्य की सीमा रेखा है और विभाजन से पहले जब भारत और पाकिस्तान का विभाजन नहीं हुआ था तब ये ब्रिटिश भारत एवं अफगानिस्तान के बीच के रेखा थी। नेक्स्ट है मैग मैगीनाट रेखा। ये फ्रांस और जर्मनी के बीच की सीमा रेखा है। नेक्स्ट है हिंडनबर्ग रेखा। ये पश्चिमी जर्मन एवं पोलैंड के बीच की सीमा रेखा है। नेक्स्ट है सत्रहवीं समानांतर रेखा। ये उत्तरी वियतनाम एवं दक्षिणी वियतनाम के बीच की रेखा थी जो अब समाप्त हो चुकी है, यानी कि अब इस रेखा को, सीमा रेखा को हटा दिया गया है। नेक्स्ट है थर्टी एट यानी अड़तीसवीं समानांतर रेखा जो उत्तरी कोरिया एवं दक्षिणी कोरिया के बीच की सीमा रेखा है और ये हमेशा बहुत ही ज़्यादा विवादों में रही है और हमेशा उत्तरी कोरिया और साउथ कोरिया में इस बात को लेकर काफ़ी टेंशन भी चलती रहती है। अगर हम नोट पिन पॉइंट की बात करें तो भारत की जो सबसे बड़ी सीमा रेखा है वो बांग्लादेश के साथ है, जबकि छोटी सीमा रेखा अफगानिस्तान के साथ है। तो ये आज का इम्पोर्टेंट टॉपिक था, प्रमुख सीमाएँ, सीमा रेखाएँ एवं विवाद। मतलब ये जितने भी आपको सीमा रेखा बताई गई हैं ये एग्ज़ाम में पूछी गई हैं, इसलिए ये इम्पोर्टेंट टॉपिक उठाया गया था। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।